हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे OPPO a5 के बारे में और OPPO a5s के बारे में। तो गाइस, जैसे कि आप लोगों को पता होगा, काफ़ी अच्छी डिवाइस है ये ओप्पो के और काफ़ी लोग यूज़ करते हैं, बट आप लोग को इसमें सब चीज़ तो अच्छा देखने को मिल जाता है, बट एक फ़ीचर ऐसा है जो कि आप लोग के यहाँ पे मिसिंग लगता है, जो कि आप लोग के फ़ोन में होना चाहिए था, जो कि अंडर डिस्प्ले Fingerprint Lock, और ये आप लोग के OPPO a5 में और OPPO a5s में यहाँ पे मिसिंग लगता है। तो किस टाइप से आप लोग इन फीचर को यहाँ पे अपने फ़ोन में अनेबल करेंगे, सारी इन्फॉर्मेशन आप लोग को इस वीडियो में दी जाएगी। तो गाइस, इस वीडियो को पूरा देखें एंड समझें। एंड उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन प्रेस कर दीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर भी कर लीजिएगा। चलिए बात करते हैं टॉपिक की। तो गाइस, सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं, यहाँ पे आप लोग के फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पे अवेलेबल नहीं रहती है, तो आप लोग को एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा, जिसका लिंक मैं आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे प्रोवाइड कर दूंगा। ओके फ्रेंड, जैसे आप लोग एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे सिंपली उसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोग को कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी जाती है, तो यहाँ पे हम अंडरस्टूड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे कुछ अलाउ करने का बोलेगा परमिशन, तो सिंपली हम यहाँ से अलाउ यहाँ पे कर देंगे। ओके फ्रेंड, तो जैसे यहाँ पे हम इसे अलाउ कर देते हैं, उसके बाद यहाँ पे चार ऑप्शन आप लोग के फ़ोन में अवेलेबल मिल जाएंगे। फर्स्ट है एनेबल लॉक, सेकंड है एक्टिव फिंगरप्रिंट, उसके बाद change passcode, set wallpaper. Okay friend, तो यहाँ पे आप लोग कुछ इस टाइप का फीचर मिल जाते हैं, तो हम सिंपली अनेबल लॉक पे क्लिक कर देंगे और पासकोड यहाँ पे अपना सेट कर देंगे। तो यहाँ पे मैं सिंपल सा आप लोग को बताने के लिए एक पासकोड सेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने पासकोड को सेट कर लिया। उसके बाद एक्टिव Fingerprint Lock यहाँ पे हम सेट कर लेते। उसके बाद यहाँ पे आप लोग के फ़ोन में ऑप्शन आ जाता है चेंज पासकोड का और सेट वॉलपेपर का। तो आप लोग वॉलपेपर भी लगा सकते हैं अपने फिंगरप्रिंट में। तो यहाँ पे मैं आप लोग को बता दूँ, कुछ यहाँ पे आप लोग को डिफ़ॉल्ट में वॉलपेपर वगैरह भी देखने को मिल जाता है, जो कि मैं एक, एक आध वॉलपेपर आप लोग को लगा के बता ही दूँ तो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो ये मैंने इस टाइप का लिया, सेट वॉलपेपर पे क्लिक किया, इसको मैंने सेट कर दिया। तो यहाँ पे हमने एक्टिव फिंगरप्रिंट को एक्टिव कर दिया है। अब हम देख लेते हैं किस टाइप से वर्क करता है। तो हम यहाँ पे अपने फ़ोन को करते हैं लॉक। तो गाइस, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि, अ, अंडर डिस्प्ले Fingerprint Lock का सेटअप कुछ टाइप का आप लोग को रहेगा और यहाँ पे लॉन्ग प्रेस का ऑप्शन आ जाता है। तो सिंपली हम इस पर लॉन्ग प्रेस करेंगे और यहाँ पे पासकोड डाल देंगे। तो सिंपली यहाँ पे जो आप लोग का अंडर डिस्प्ले Fingerprint Lock इस टाइप से वर्क करेगा। तो इस टाइप का फीचर था गाइस, आप लोग अपने फ़ोन में इस फीचर का लाभ उठा सकते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.